क्या आपके भी घर में भिंडी काटते वक्त आपके चाकू के साथ वो भिंडी चिपक जाती है? क्या आप जानते हैं कि केले के छिलके में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो आपकी स्किन को चमकदार बना सकते हैं? क्या आप जानते हैं कि चॉपिंग बोर्ड अगर गंदे रह जाएं तो शरीर में कितना कीटाणु जा सकते? तो चलिए ऐसी ढेर सारी बातें इस वीडियो में करने की कोशिश करेंगे। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहली ट्रिक के साथ। क्या आप जानते हैं बनाना पील यानी कि केले का छिलका शरीर के लिए कितना बढ़िया गुणकारी है, ये स्किन को कितना ज़्यादा दुरुस्त और तंदुरुस्त रख सकता है और इसमें पाए जाने वाला विटामिन ए हमारे स्किन को लाइटनिंग के साथ साथ ब्राइटनिंग के साथ साथ और क्या-क्या फ़ायदे दे सकता है, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही में दो ऐसी अनमोल चीज़ इसके साथ मिलाई जाएगी लगाते वक्त, जिससे हमारे स्किन में बहुत ही बढ़िया फ्लॉलेसनेस आ सकती है। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ, इसमें हमें तीन चीज़ों का इस्तेमाल करना है जो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले हमने क्या करना है, बनाना ले ली है, तो इनमें से एक बनाना आप ले लीजिए और उसका छिलका निकाल लीजिए। छिलका निकालने के बाद बनाने को तो खा लीजिए, लेकिन उसके छिलके से बेहद ही ज़्यादा आपको सहायता मिलने वाली है। जो केले का छिलका है वो स्किन को ब्राइटनिंग के साथ साथ रिंकल्स को रिड्यूस करता है, एजिंग को डिले करता है। आ, बनाना के छिलके को आंख पे रखने से आंखों की पफनेस कम होती है। साथ में ये एक मॉइस्चराइज़र का काम करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है, एक्ने स्कार्स जैसी चीज़ों को कम करता है, फेड करता है। साथ ही में जैसे कि मैंने आपको बताया विटामिन ए होता है इस केले के छिलके में, जो एक ट्रॉपिकल एप्लीकेशन यानी कि स्किन पे अप्लाई करने के बाद इसके जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं उसको अगर लेमन के साथ लगाया जाए तो ये सारे प्रोसेस को और ज़्यादा तेज़ कर देता है, जिससे हमारे स्किन में बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस आ जाती है। तो चलिए सबसे पहले तो हमने क्या किया, एक केले का छिलका ले लिया है। अब बताते हैं कि इस छिलके के ऊपर हमने लेमन यूज़ किया है। लेमन जो है वो एक एंटीऑक्सीडेंट है, उसमें विटामिन सी है जो एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम तो करते हैं, स्किन की डैमेज को रिड्यूस करते हैं और जो प्री मैच्योर एजिंग है, जो समय से पहले एजिंग आ जाती है, उसको भी रोकते हैं। इसमें पाए जाने वाला पीएच जो लेवल होता है उसकी वजह से ये ऑयली स्किन को भी मदद करता है कि उसका ऑयल कम कर सके, एंटी फंगल होता है, स्किन लाइटनिंग तो करता ही है। तो इसलिए हमने क्या किया है, थोड़ा सा लेमन इसी बनाना के छिलके के ऊपर डाल लेना है। अब दोस्तों जो दूसरी चीज़ हम इसके ऊपर इस्तेमाल करने वाले हैं वो है शहद यानी कि हनी। हनी जो है वो एक नेचुरल स्किन रेमेडी है। ये एक एंटीबैक्टीरियल एंटीसेप्टिक एबिलिटी रखती है, जिसके बेनिफिट से जो एक्ने के आपकी स्किन है, एक्ने वाली है, या फिर आपके स्किन में आपको कुछ ऐसा लगता है कि रैशेज़ वगैरह आते हैं, उनको ये बहुत नेचुरली आराम से ठीक करता है, रिएक्ट करता है उनके साथ और आराम पहुंचता है। अब आपको क्या करना है, ये आपने किसी भी स्किन के पार्ट पे जहाँ पे आपको लगता है कि आपको इसका बढ़िया भरपूर असर चाहिए, जहाँ रिंकल्स आ रहे हैं, एजिंग आपको लगता है कि आ सकती है, यानी कि हमारा चेहरा, उस पर आप इसको ऐसे अच्छे से रब करिए।
आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, इसको आसानी से रब करेंगे। लगभग 10 से 15-15 मिनट के आसपास आपको इसको सर्कुलर फॉर्म में रब करना है। इससे क्या होगा, आपका ब्लड सर्कुलेशन भी उस एरिया का बेहतर होगा। इससे दोस्तों आपको बेहद ही ज़्यादा आराम मिलेगा। हल्का सा रब करने के बाद दो एक मिनट के लिए रेडनेस आ सकती है, क्योंकि उससे ब्लड सर्कुलेशन तेज़ हुआ है तो खून जो है वो घूमेगा तो थोड़ी रेडनेस तो आती है, वो स्किन के अंदर होगी। लेकिन दोस्तों जो उसके बाद का जो बढ़िया बेटर रिजल्ट ये देता है वो आपके शरीर में एक बहुत ही बढ़िया गुणकारी इफेक्ट लाता है, स्किन की ब्राइटनिंग लाइटनिंग में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। दोस्तों जब तक हम ये अच्छे से रब करके इसको वॉश करके आपको फाइनल इसका इफेक्ट दिखाते हैं, आप क्या कर लीजिए, हमारे इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर लीजिए, क्योंकि केले के छिलके के फ़ायदे शायद ही कोई अब तक जान पाया हो कि स्किन में इतना ज़्यादा मददगारी है, और शायद आपका एक शेयर ये इन्फॉर्मेशन सब तक पहुंचा सके। तो चलिए हमारे वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और हम बढ़ लेते हैं अपनी अगली ट्रिक की तरफ, जो हमारी है भिंडी को काटने को लेके। देख लीजिए पहले हाथ कितना बढ़िया गोरा हुआ है। तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं, घर में जब भी आप भिंडी काटते हैं तो भिंडी काटते वक्त हमेशा आपके चक्कू से ज़रूर चिपक जाती होगी। कितनी भी कोशिश कर लें ये छूटती नहीं है। तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, आपको इस चाकू पे थोड़ा सा नींबू रगड़ लेना है। नींबू की मदद से क्या होता है, भिंडी कभी भी चाकू से ऐसे नहीं चिपकती। और अगर नींबू रगड़ने के बाद भी दोबारा से चिपकने लगे तो थोड़ा सा फिर से नींबू लगा लीजिए। तो चलिए आपको डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाते हैं। ये देखिए थोड़ा सा नींबू लगाया, अब देखिए कितने ज़बरदस्त कटाकच एकदम ही भिंडी कट के तैयार। चलिए अगले बढ़ते हैं tips पे। घर पे धनिया पुदीना तो सभी के आता है, कौन नहीं चाहता कि ज़्यादा समय तक स्टोर हो सके। इसके लिए आज आपको एक उपाय बताते हैं। घर पे अगर आपके भी पड़ा है कोई एयरटाइट कंटेनर, तो आपको बता दूं कि आप किसी भी एयरटाइट कंटेनर में उल्टी साइड इसका मुंह रख के ऐसे पैक करके रख दीजिए। इससे क्या होगा, जो धनिया है वो काफ़ी दिन तक या पुदीना है वो काफ़ी दिन तक फ्रेश रहता है। आपको उल्टी साइड ही मुंह करके रखना है। और आप एक काम कर सकते हैं, चाहे तो इसको जड़ों से रूट से काट भी सकते हैं चक्कू लगा के, या फिर पुदीने और धनिए के एक एक पत्ते को भी अलग-अलग निकाल के एयरटाइट कंटेनर में रख सकते हैं। इन सारे तरीक़ों में आपका धनिया और पुदीना की ज़्यादा उम्र रहती है, जल्दी ख़राब नहीं होते, बशर्ते आप इनको गीला यानी कि धो के ना रखें। जब इस्तेमाल करना हो तभी धोएं और उससे पहले आप इसको ऐसे कई दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। बस फटाफट से सारी चीज़ें स्टोर करी, एयरटाइट कंटेनर में बंद करा और फ्रिज में डाल दिया। अगली ट्रिक की तरफ चलते हैं दोस्तों। ये है हमारे घर के चॉपिंग बोर्ड को लेके। घर पे चॉपिंग बोर्ड पे काम करते वक्त कभी ना कभी कोई ना कोई चीज़ ऐसी लग जाती है जिसके निशान चॉपिंग बोर्ड पे जमने लगते हैं। क्या कीजिए, थोड़ा सा डाल दीजिए बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा और नींबू से इसको अच्छे से रगड़ लीजिए। ये गंदे गहरे निशान मिनटों में नींबू और बेकिंग सोडा या फिर बेकिंग पाउडर की मदद से निकल जाते हैं। फ़िलहाल के लिए मैंने बेकिंग पाउडर लिया था इस नींबू के साथ और रिज़ल्ट आपके सामने है। अभी आपको ये मैं धोके भी दिखाऊंगा और आप बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई हो जाएंगे कि सचमुच में धोके कितना अच्छे से साफ़ हो गया है। इस पे मैंने अभी चुकंदर काटा था और आप जानते हैं चुकंदर के दाग कितने ज़्यादा ज़िद्दी होते हैं।
नींबू हल्दी के भी दाग को ऐसे चॉपिंग बोर्ड से ख़त्म करने की शक्ति रखता है। तो चलिए फटाफट से पूरा का पूरा रब कर लिया है, वॉश करके दिखाते हैं। रिज़ल्ट आपके सामने है। चुकंदर का ये गहरा रंग अब इस चॉपिंग बोर्ड से उतर गया। ये देखिए जी, फाइनल रिज़ल्ट। तो बढ़ लेते हैं अपनी अगली ट्रिक की तरफ, जो है हमारे डब्बों को लेके। डब्बों में कभी-कभी अचार की बदबू, सब्जी की बदबू रह जाती है। अचार वाले डब्बों में तो ज़्यादातर उसकी बदबू रह ही जाती है। क्या कीजिए, जो विनेगर होता है वो बदबू को अच्छे से ख़त्म करता है। थोड़ा सा vinegar, dish wash gel, dish wash liquid, shampoo कुछ भी पड़ा हो उसके साथ मिला के डाल लीजिए और थोड़ा सा डाल लीजिए बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा का विनेगर के साथ बहुत अच्छा रिएक्शन होता है। बस उसके बाद अंदर की बदबू, चिकनाहट सब चली जाएगी। अभी रिज़ल्ट आपके आंखों के सामने होगा। जब तक दोस्तों इसको वॉश करके आपको दिखाते हैं, आप हमारे इस वीडियो को फटाफट से शेयर कर दीजिए, हमारे पेज Delicious Food को ज़रूर फॉलो कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर लीजिएगा। तो चलिए आपको फाइनल रिज़ल्ट दिखाते हैं, कितना बढ़िया से क्लीन होकर सामने होगा आपके डब्बा। ये लीजिए, देख लीजिए। मैं चलता हूँ। Delicious Food से जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। बस आप ये अंदर धुला हुआ डब्बा देख के जाइएगा।